जब आइडिया सही नहीं होता तो भगवान कहता है नो, नहीं। जब वक्त सही नहीं होता तो भगवान कहता है स्लो, धीमे। जब हम तैयार नहीं होते, when we are not ready, तो भगवान कहता है ग्रो, ग्रो करो। और जब सब कुछ सही होता है तो भगवान कहता है जाओ, जीत लो पूरी दुनिया, फैला दो अपनी ध्वजा। तो बात यहां पे इन चीजों की है और ये एक ऐसा कथन है जो मेरे साथ जिंदगी भर रहेगा। आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मैंने हाल ही में एक किताब पढ़ी, ठीक है, एक बहुत ही शानदार किताब जो मेरे साथ जिंदगी भर रहेंगी। मैंने ऐसी बहुत, आपको पता ही है कि मैं काफी किताबों का रिव्यू करता हूं। मेरी आदत है कि हफ्ते में एक दो किताब तो मैं पढ़ ही लेता हूं, ठीक है। लेकिन कुछ किताब ऐसी है जो जिंदगी भर के लिए मेरे साथ हो जाती है और मैं कुछ किताबों को गिफ्ट करता हूं अगर कोई मिलता है तो। तो उनमें से ये जो किताब है Happiness is Success, ये इतनी शानदार किताब है, इतनी जबरदस्त किताब है कि मजा आ जाएगी आपको। इस किताब का जो एक बहुत ही फेवरेट कोट मुझे लगा कि इट्स नॉट नेसेसरी कि every successful person is happy. हर कामयाब इंसान खुश नहीं होता, बट हर खुश इंसान, every happy person is always successful, वो सक्सेसफुल होता है। आपको मायने पता चलेंगे कि आखिरकार खुशी क्या है और सक्सेस क्या है। ये जो बड़े डिफरेंशिएटर्स है ये आपको पता चलेंगे। कैसे खुशी तो है लेकिन बहुत सारे कामयाब लोग खुश नहीं हैं। कोई सुसाइड कर लिया, कोई परेशान है, किसी में कंपटीशन है, अपनी जिंदगी छोड़ दी है उसने बहुत पीछे खुशी की वजह से, सॉरी सक्सेस की वजह से, कामयाबी की वजह से। तो दोस्तों ये किताब का आज हम रिव्यू करेंगे और ये किताब लिखी है एयर आत्मन इन रवि, 50 से ज्यादा किताबें लिख चुके हैं। और जब आप इस किताब को पढ़ेंगे तो आप ऑथर से जुड़ जाएंगे, आप इस किताब से जुड़ जाएंगे। मैंने बताया ना कि बहुत ही ये किताब अब मैं सबको इसलिए गिफ्ट देने वाला हूं क्योंकि सबसे पहली बात ये बहुत ही आसान लैंग्वेज में लिखी है। अक्सर बच्चे मुझसे पूछते हैं सर मेरी रीडिंग हैबिट सही नहीं है। आप इस किताब को पढ़ो, सबसे पहली बात आपको किताब पढ़ने की आदत लग जाएगी क्योंकि इतनी सिंपल वर्ड्स में इतने टफ टफ कंसेप्ट्स को समझाया है। मेरे ख्याल में यह कहना गलत नहीं होगा कि बड़ी से बड़ी थ्योरीज का बहुत ही सिंपल तरीके से संक्षेप में इस किताब में लिखा है कि आपके दिमाग में हिट करेगी और घुस जाएगी अंदर तक, ऐसा। तो इस किताब का हम रिव्यू करेंगे।
अगर किसी को ये किताब खरीदनी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मैंने डाला हुआ है। मेरे हिसाब से इस तरीके की, मैं जब भी किसी को गिफ्ट देता हूं तो किताब देता हूं, और इस तरीके की किताब जो है आपको अपने घर में रखनी चाहिए, अपने ड्राइंग रूम में रखनी चाहिए, अपनी टेबल पे जरूर रखनी चाहिए और ये गिफ्ट देना चाहिए, क्योंकि आपको नहीं पता कब ये किसकी जिंदगी चेंज कर दे वाकई में। तो हम शुरुआत करेंगे इस किताब का, और ये मुझे बहुत, ये मैंने अपने स्टेटस पे भी लगाया था जब मैं इस किताब को पढ़ रहा था, ये बहुत सही बात है कि जब आइडिया सही नहीं है, हम अक्सर को, हमको ये बहुत लगता है कि यार हम सक्सेस क्यों नहीं हो रहे, हम आगे क्यों नहीं जा रहे, हमको बहुत जल्दबाजी रहती है, हम बहुत कंपटीशन में रहते हैं, हमको चाहिए कुछ भी करके सक्सेस चाहिए, लेकिन भगवान, हम भूल जाते हैं कि जो फोर्थ फैक्टर है, जो भगवान है, वो हमारे ऊपर है और वो हमारा ख्याल रख रहा है। मैं, मुझे पता है मैं डिटर्मिनिज्म की तरफ जा रहा हूं, बट एक मिनट आप थोड़ा सा दिमाग लगा के सोचिए। अच्छे लोगों के साथ मिरेकल्स होते हैं, तो भगवान बोलता है कि रुक जाओ बेटा, अभी वक्त सही नहीं आया है, जो तुम कर रही हो वो सही नहीं हो सकता है। हमको उस समय बहुत ज्यादा दुख हो कि यार ये क्या हो गया, लेकिन वो ऊपर देख रहा है, और जब वक्त सही आएगा, जब तुम तैयार हो जाओगे, तो वो बोलेगा कि बेटा अब रुकने की जरूरत नहीं है, अब जीत लो, पूरी दुनिया जीत लो। महात्मा गांधी का एग्जाम्पल लीजिए। भगवान श्री कृष्ण ने जब अर्जुन को गीता ज्ञान दिया था, जो कि इस किताब में भी है, उसमें भी उन्होंने यही बोला था। द्रोणाचार्य ने एकलव्य को कहीं ना कहीं उनसे उनका अंगूठा मांग रहा था, क्योंकि कहीं ना कहीं उनको लगा था ये लड़का तैयार नहीं है। तो तैयारी बहुत ज्यादा जरूरी है, राइट? जब आप तैयार होंगे तो अपने आप ही चीजें होने लगेंगी, और ये होता है। तो ये शानदार किताब, ठीक है, आप जरूर इसको पढ़ें और बहुत ही बेहतरीन। तो फिलहाल अब हम इस किताब का रिव्यू करेंगे, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये कुछ पॉइंट्स हैं, ठीक है। इस किताब के तीन पार्ट्स हैं। सबसे पहली बात, ये बहुत बल्कि किताब नहीं, बहुत मोटी किताब नहीं, छोटी सी किताब है, लगभग 170-180 पेज की किताब है। तो आप फटाक से इसको खत्म कर सकते हैं और इसके कुछ पॉइंट्स जरूर नोट कर लीजिएगा, क्योंकि आपके जिंदगी भर काम आएंगे। तो सबसे पहले तो इसमें part A, happiness and success, इसको समझाया है। क्या success is equal to happiness, क्या success is greater than happiness? बहुत सारे एग्जाम्पल कोट किए। एक एग्जाम्पल मैं बताता हूं इस किताब का। इसमें यह था कि एक बहुत ही बिलेनियर इंसान, वो एक बार घूमने गया, अमेरिका की कहानी है ये, और झील के किनारे वो थोड़ा चिल आउट कर रहा था और उसने देखा कि उसका एक बहुत ही लोअर लेवल का कर्मचारी जो है वो वहां पे है। अब ये महीने का करोड़ों कमा रहा है, वो महीने का हजारों कमा रहा है। वो मछली पकड़ रहा था अपने परिवार के साथ। तो उसने इसको बुलाया, जो अरबपति इंसान था, बोला कि इधर आओ, मछली क्या पकड़ रहे हो भाई? तो उसने कहा कि सर मैं मछली पकड़ रहा हूं। तो उसने कहा कि काम करो, तुम मछली पकड़ रहे हो? उसने कहा हाँ बिल्कुल मैं पकड़ रहा हूँ। तो ये करते रहना। कहता नहीं सर अब मैं वापस जा रहा हूँ, हो गया मेरा काम। कहता नहीं नहीं क्या बात कर रहे हो यार, तुम और मछली पकड़ो, खूब मछली पकड़ो, मछली मछली पकड़ो, इतनी मछली पकड़ो कि तुम पूरी की पूरी बोट खरीद लो। तो लगा उससे क्या होगा? अरे उससे तुम्हारे पास पैसा आएगा। कहते उससे क्या होगा? अरे जब तुम्हारे पास पैसा आएगा तो तुम अपनी सारी खुशियों को पूरा कर सकते हो, उससे क्या होगा? अरे खुशी मिलेगी तुमको, खुशी मिलेगी, उससे क्या होगा? अच्छा खुशी मिलेगी तो फिर हम क्या करेंगे? अरे तुम अपने परिवार का ख्याल रख सकते हो, उनके साथ खुश रह सकते हो। तो उसने बोला अभी मैं क्या कर रहा हूं, अभी भी मैं अपने परिवार का ख्याल रख रहा हूं और अपने परिवार के साथ खुश हूं, उसके लिए मुझे इतनी मेहनत करने की क्यों जरूरत है? मैं दोस्तों एक पर्सनल अपना एग्जांपल यहां पे देना चाहता हूं कि मैंने कई बार दिया भी है। एक बार क्या हुआ कि आ, मेरे सामने जब मैं ट्वेल्थ में था, जिस मकान में मैं किराए पे रहता था, तो मेरे सामने एक बड़ा भारी मकान था। तो अब सब्जी वाला आया, वो बड़े अमीर लोग थे, तो उनसे बहस करने लगे, पांच रुपए के लिए बहस कर रहे वो, और काफी अमीर लोग थे वो। उनके आगे उस समय मंथली 2011-12 की बात है, मंथली सैलरी 12-13 लाख होगी। उस समय बहस कर रहे, मतलब इतना बहस किया, आधे घंटे तक बहस किया कि नहीं पांच रुपए नहीं, पांच रुपए नहीं। उसके अगले दिन क्या हुआ कि मैं, मेरी चप्पल टूट गई थी, तो उस समय भैया हम चप्पल अप्पल टूट जाती थी तो बनवाते थे। तो जब मेरी चप्पल टूटी मैं बनवा रहा था, तो मैंने देखा कि एक रिक्शे वाला, उसने एक बन लिया, एक कुत्ता आया, उसने अपना बन जो है आधा बन तोड़ के कुत्ते को दे दिया। ये होता है, समझ रहे हो? That is what life and that is what happiness. तो इसका जो पार्ट ए है ये बताता है Happiness एंड Success, बहुत अच्छे से डिफाइन करता है और इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स देता है। ये मैंने बताया ना कि यहां पे बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स जो है, जो बहुत ही टफ लगते हैं। हिंदुइज्म में सिक्स स्कूल्स ऑफ फिलोसफी है, मैंने सब पे लेक्चर्स लिए हैं, है ना, कम से कम हिंदुइज्म पे ही मैंने कम से कम तीन चार सौ लेक्चर्स लिए हैं। तो अगर आप देखो तो उसको भी बहुत अच्छे से यहां पे समझाने की कोशिश की है, पैटर्न वाइज समझाने की कोशिश की है। तो पार्ट ए में Happiness को डिफाइन किया है एंड Success से इसका रिलेशन दिखाया है, राइट? किस तरीके से कहीं ना कहीं Success आपकी Happiness खा जाती है। अब इसमें ऑथर ने, एयर ने अपने भी एग्जाम्पल्स कोट किए। मैं आपको बताना चाहता हूं कि 18 साल की उम्र में इन्होंने लाखों रुपए कमा लिए थे। ऑथर को कामयाबी बहुत जल्दी मिल गई थी। 25 साल की उम्र में he was actually ruling retail businessman का नाम, बहुत बड़ा नाम, लेकिन स्टिल बताते हैं कि प्रॉब्लम्स मेरे साथ रही, मुझे अंदर से खुशी नहीं हुई, क्योंकि इंसान यही तो करता है। ये बताते हैं कि इंसान एक बार उसको खुशी मिली, अब वो दूसरी खुशी के पीछे भागेगा। इच्छाएं कभी पूरी नहीं होती। बुद्धिज्म का सार एक चैप्टर में बहुत अच्छे से बताया है कि किस तरीके से आप अपनी इच्छाओं को कंट्रोल कर सकते हो, राइट? अब इच्छाएं जब पूरी नहीं होंगी तो एक के बाद एक आप उनके पीछे भागोगे और आप खुशी को पीछे छोड़ दोगे।
तो Happiness एंड Success सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज इसमें बताई है, ठीक है, मैं आपको दिखाता भी हूं, ठीक है, ये इस तरीके से Success and Happiness and part भी इसका Happiness जर्नी, राइट। ये अप्लाइड पार्ट है कि किस तरीके से आप छोटे-छोटे इंप्रूवमेंट्स करके, छोटी-छोटी चीजें अपने ऊपर अपनी पर्सनैलिटी में अप्लाई करके आप खुश रह सकते हो। And the last part is Happiness and Success, the most important part. ये पार्ट बहुत ही जबरदस्त है क्योंकि इसमें यह बताया है कि किस तरीके से अगर आप खुश हो, बुद्धास ने एक बहुत अच्छी किताब इसमें लिखा है ना कि अगर आप खुश होते हो ना तो वहीं से ही आपकी सक्सेस, आपकी पूरी जिंदगी चेंज होने लगती है। तो जो पहली चीज है, ठीक है, तो ये तीन पार्ट में वैसे मैंने सारे सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है यहां पे लिख लिए हैं। तो सबसे पहली चीज इसमें आपका ईगो तोड़ा है, माइंड एंड ईगो, जो दो साथ साथ चीजें चलते हैं। किताब में मंकी माइंड है ये, स्वामी विवेकानंद कहते थे ना कि मंकी माइंड है ये। रामकृष्ण परमहंस स्वामी विवेकानंद के गुरु, उन्होंने गुस्से को, प्रॉब्लम्स को एक दिशा दी स्वामी विवेकानंद की। और यहां पे एयर भी यही कहते हैं। हिंदुइज्म में गुरु का बहुत महत्व है। उपनिषद, आओ नीचे बैठो, उपनिषद, राइट। तो अगर उसमें कंसेप्ट आता है कि अगर आप बहुत ही महान, मतलब बहुत ही अच्छे कर्म है, तो आपको इस जन्म में गुरु मिलेगा, राइट। और इस किताब में भी गुरु के महत्व की, गुरु के महत्व को बताया, वो बताएगा कि सही क्या है, what is the right thing to do in your life. तो सबसे पहले it's all about personal achievement, कि हर कोई बस भीड़ में लगा हुआ है, रैट रेस है, रैट रेस जीत भी जाओ तो रहोगे तो रैट ही। लेकिन यहां पे एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट आता है, तुम रैट रेस जीत भी जाओ रहोगे रैट, लेकिन यार तुम अपने आप को क्या रैट समझ रहे हो? अगर तुम अपने आप को समझ रहे हो तो तुम वही रहोगे। सो पर्सनल अचीवमेंट, हमको ये लेना है, हमको वो लेना है, पैसा आएगा तो हम ये कर लेंगे, हमारी इच्छाएं इतनी है, तो वो it, it will not end, it will continue. आपके पर्सनल अचीवमेंट आपको बहुत ज्यादा लगने लगेंगे, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं आपकी खुशी पीछे छूटती जाएगी। आप अपने परिवार को, यहां पे ऑथर बताते हैं कि मैं एक समय पर अठारह-अठारह घंटे काम कर रहा था, खूब सारे पैसे आ रहे थे, सब कुछ मैंने ले लिया था, लेकिन कहीं ना कहीं मेरे पास वक्त नहीं था, मेरे पास वो खुशी नहीं थी। एक के बाद एक लीगल केस जो है वो मैंने लड़े, मुश्किलें का सामना करना पड़ा, और कहीं ना कहीं मेरी खुशी जो है वो मुझसे पीछे छूटती गई। और बाद में मुझे रियलाइज हुआ कि खुशी इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, वही तो है असली सक्सेस, ये चीज है। देन उसके बाद क्या success is the source of happiness? अगर आपको लगा कि आपने गाड़ी ले ली तो आपको खुशी मिल गई। रॉबिन विलियम्स जो कि बहुत ही जबरदस्त हॉलीवुड के स्टार, ऑस्कर विनर हैं, जिन्होंने गुडविल हंटिंग जैसी शानदार मूवी बनाई थी, वो मूवी देखी, उसमें उन्होंने एक साइकोलॉजिस्ट का रोल प्ले किया है, जो एक इंसान मैट डीमन को उसके लिए ऑस्कर मिला था, मैट डीमन और बेन एफ्लेक को स्क्रीन प्ले के लिए। तो, अ, उसमें वो एक इंसान को उनकी प्रॉब्लम से उबारता है जो बहुत परेशान होता है, अटैचमेंट डिसऑर्डर होता है उसे।
लेकिन क्या आपको पता है, एक इंसान जिसके पास ऑस्कर है, एक इंसान जिसके पास इतना पैसा है, वो सुसाइड कर लेता है। Robin Williams is no more. क्यों? अगर यही है success is the source of happiness, तो अपने इर्द गिर्द देखिए और देखिए कितने सक्सेसफुल लोग जो हैं वो खुश हैं, हैप्पी हैं। और ऐसे ढेरों एग्जाम्पल, बहुत सारे एग्जाम्पल्स। इस किताब की खूबसूरती पता है क्या है? इस किताब में सबसे लास्ट पॉइंट में टेक अवेज लिए गए हैं। ये मैंने बहुत, ये मैंने देखा ही नहीं, इनफैक्ट बहुत ही कम किताबों में देखा है। मतलब जैसे इस, ये चैप्टर वाइज है, ठीक है, you are seeing the chapter, और उसके बाद चैप्टर्स में क्या है, लास्ट में अगर आप हम देखें, मेरी किताबों को अंडरलाइन करने की बहुत ज्यादा आदत है, ठीक है, तो यहाँ पे टेक अवेज लिखे गए कि इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या है, राइट। तो इसमें, इस किताब में बहुत सारे एग्जाम्पल्स दिए हैं। तो ये बताया कि क्या success is the source of happiness. बहुत सारे सक्सेसफुल लोग जो हैं दे आर नॉट हैप्पी, कोई सुसाइड कर रहा है, कोई परेशान है, किसी के अंदर ईर्ष्या है, दिक्कतें बहुत ज्यादा है। तो success is definitely is not the source of happiness. पूरी किताब ही इसी के ही ऊपर है, ये चीज है। देन उसके बाद व्हाट इज सक्सेस, सक्सेस को डिफाइन किया है। सक्सेस इज अचीवमेंट. देखिए हैप्पीनेस अलग है, मैंने क्या बताया पहले पार्ट में आपको, यही पूरा डिफाइन है कि आखिरकार कामयाबी है क्या। तो success is achievement, name and fame, है ना, यही तीन है सक्सेस। भाई इंसान को तीन ही चीज अपनी लाइफ में चाहिए, फेम चाहिए, नेम मतलब रिस्पेक्ट, राइट, हर कोई जाने, रिस्पेक्ट करे, अचीवमेंट चाहिए, पैसा। लेकिन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है नॉलेज एंड हैप्पीनेस, वो कहां गया इसमें? मेन इंग्रेडिएंट तो इस रेसिपी में मिसिंग ही है। कामयाबी सिर्फ यही नहीं है, अचीवमेंट, नेम एंड फेम, इसके आगे बढ़ के अगर आप देखो वो है कामयाबी। वो कामयाबी ही कैसी, जब आप सिर्फ अपने बारे में सोच रहे हो, हर एक पल आपका परेशानी से गुजर रहा है। यहां पे एक और बिलियनियर की यहां पे कहानी बताई है कि उसके पास इतना पैसा था बट वो कैंसर से मरा। अपने आखिरी समय में एक दो साल उसके इतने ज्यादा ट्रॉमेटिक बीते कि वो उबर ही नहीं पाया। तो अगर हैप्पीनेस ये थी, success is equal to happiness, तो काम हो जाना था उसका, बट ऐसा तो हुआ नहीं। ये चीज है। देन उसके बाद सक्सेस एक एडिक्शन की तरह है। अब हम सबको पता है कि एडिक्शन एक डोपामाइन की, addiction, what is addiction? Addiction को डोपामाइन इफेक्ट भी कहते हैं। डोपामाइन जो आपका रिवॉर्डिंग सेंटर जो है वो एक्टिवेट होता है और डोपामाइन बेसिकली न्यूरोट्रांसमीटर जो है वो रिलीज होता है। जब आप अल्कोहल पीते हो, जब आप, अ, अ, स्मोकिंग करते हो, जब आप ड्रग्स लेते हो, तो आपका डोपामाइन जो है वो रिलीज होता है। और आपको बता दूं कि जैसे आप शराब पी रहे हो, जैसे कल मैंने अल्कोहल एडिक्शन पे एक लेक्चर लिया था, मतलब पेड कोर्स था वो, तो अगर आप शराब पी रहे हो तो डोपामाइन बहुत ज्यादा मात्रा में रिलीज होगा, है ना।
बहुत ज्यादा मात्रा में, लेकिन उसके बाद डोपामीन का लेवल कम होता जाएगा, तो आप इसीलिए और पीने लगते हो। कहते हो ना कि चार, पहले आपने एक बियर में नशा हो जाता था, अब दस बियर में भी नशा नहीं हो रहा है। यही है, यही बताता है success is like that only, कि आपको पहले तो बहुत बड़ा हिट मिलेगा, लेकिन उसके बाद आपको उतने हिट्स मिलेंगे नहीं। तो अब और, और ये भी ले लो, ये इससे मुझे सक्सेस मिल जाएगी इसके, क्योंकि एक टाइम पे ना सब नॉर्मल हो जाता है। कितने आईएएस जो हैं, आप UPSC की तैयारी करते हो, कितने आईएएस ने अपनी जॉब छोड़ दी है because they are not satisfied. मैं एक एजुकेटर से बात कर रहा था, वो महीने का बीस लाख रुपए कमा रहा है, महीने का, लेकिन उसके बावजूद बोल रहा था कि यार मेरी जिंदगी में कुछ है नहीं, सब बेकार है। पैसा आपको एक वक्त तक खुशी देगा, बट उसके बाद सब सैचुरेट हो जाता है। So what is the real happiness? आखिरकार असली खुशी है क्या? देन उसके बाद आप हमेशा सक्सेसफुल नहीं। अब यहां पे सचिन तेंदुलकर और बाकी का भी एग्जाम्पल दिया है कि आप जैसे सचिन तेंदुलकर का भी आप करियर उठा के देखो, ठीक है, अब उन्होंने कम से कम साढ़े चार सौ मैचेस खेले, लेकिन कितनी सेंचुरी है उनकी? पचास सेंचुरी, यानी कि, और अगर आप हाफ सेंचुरी भी मिला तो सौ, सौ नहीं अट्ठानवे है, यानी कि साढ़े चार सौ मैचेस में वो डेढ़ सौ में ही कामयाब हुए हैं, बाकी मैचेस में वो कामयाब नहीं हुए। तो यानी कि आप हर वक्त सक्सेसफुल नहीं हो सकते। रिग्रेट की यहां पे बात की गई है कि रिग्रेट एक, एक डीमन है, ठीक है। यहां पे बताया है कि किस तरीके से जो अच्छी चीजें हैं, जो मैसेंजर्स ऑफ गुड है, मैसेंजर्स ऑफ Happiness है, उनको आप साथ लेके आ सकते हो। अब यहां पे मैसेंजर्स ऑफ Happiness क्या है? दया, खुशी, कंटेंटमेंट, फुलफिलमेंट, सेटिस्फैक्शन, दूसरों को, दूसरों की मदद करना। और वो क्या चीजें हैं जो आपको पीछे ढकेलते हैं, जो आपको बहुत ही प्रॉब्लम में ढकेल देते हैं, जो कि जहर भर देते हैं आपके अंदर, गुस्सा, जेलसी, भयानक कंपटीशन, हद से ज्यादा इच्छा करना, ये सब, समझ रहे हो? तो खैर इस किताब में वो बहुत ही एक पूरा चैप्टर ही है इस पे, ठीक है, तो उसको आप जरूर पढ़िएगा। तो हमेशा आप सक्सेसफुल नहीं हो सकते और रिग्रेट भी करना सही नहीं है। रिग्रेट को यहां पे इसमें सात, सात पॉइंट्स बताए हैं कि जो आपकी Happiness को खत्म कर देते हैं। उसमें सबसे इंपॉर्टेंट है रिग्रेट। यार मेरे तो दस साल ऐसे निकल गए, यार मेरे तो पांच साल ऐसे निकल गए। मैं आपको एक पर्सनल अपना एग्जांपल देता हूं। मैं जब एमएससी में अप्लाइड फिजिक्स, मतलब एमएससी में था, तो भाई अब क्या था कि, अ, एक बार एक टेस्ट हुआ, बीस मार्क्स का वो टेस्ट था। अब हम लोग, हम, मेरे आए थे बीस में पांच मार्क्स, वो भी चीटिंग करके, और मेरे दोस्त के आए थे बीस में आठ मार्क्स। एक मेरी फ्रेंड थी Anamika Shukla, totally brilliant, brilliant absolutely, उसके आए थे बीस में अट्ठारह मार्क्स। अब मैं देख रहा हूं कि वो अनामिका रोई जा रही है, कल गए तो दो मार्क्स कम हो गए, और हम लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं कि भाई क्या बात है, पांच मार्क्स तो आ गए। हम लोग ये बहस करें कि कौन पार्टी देगा। मैं बोल रहा हूं कि अरे यार तुम्हारे दस मार्क्स से तुम पार्टी दो, कहता नहीं यार तुम ही पार्टी दो यार भाई, हम सब तो फक्कड़ है। मैंने कहा मेरे पास कौन सा बहुत पैसा है। तो हम लोग खुश थे, बहुत ज्यादा खुश थे, एंड वो खुश नहीं थी। बोलना नहीं चाहिए बट आपको बता दूं कि आज भी मतलब वो है, लेकिन वो उसका वो लेवल आ नहीं पाया Happiness का जो होना चाहिए। मेरा कहने का मतलब ये है कि जो Happiness है वो आपकी चॉइस है, Happiness is a choice, समझ रहे हो? और Happiness को लाने के बहुत सारे तरीके होते हैं जो आप अप्लाई कर सकते हो। ये आपके ऊपर डिपेंड, आप दूसरे के एक्शंस को कभी कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन आप अपने एक्शंस को कंट्रोल कर सकते हो कि किस तरीके से आप खुश रह सकते हो। फर्ज के तौर पे यहाँ पे बहुत अच्छा एग्जांपल दिया है, ढेरों एग्जांपल दिए हैं। जैसे मैं ऑथर का ही एग्जांपल ले लेता हूं, है ना, कि उन्होंने एक लीगल केस किया था किसी के ऊपर, और इनफैक्ट लीगल केस भी था, और एक इंसान पर बहुत ट्रस्ट करते थे, उन्होंने धोखा दिया, ठीक है। तो अब जब वो उनके गुरु के पास गए तो उन्होंने बोला कि बेटा तुम वो धोखा अगर उसने दिया भी है तो तुम अब क्या कर सकते हो, रिग्रेट करने से क्या कोई फायदा है? माफ करो। माफ क्यों? माफ हम अपने लिए करते हैं, दूसरों के लिए नहीं करते हैं, ताकि हमको तुमको जो खुशी दे तुमको वो करना है, क्योंकि अल्टीमेट गोल तो वही है, निर्वाण या मोक्ष, राइट? ये चीज है, ये हिसाब किताब। सो आप हमेशा सक्सेसफुल नहीं हो सकते। थॉमस अल्वा एडिसन का एग्जांपल दिया है कि हजार बार उन्होंने बल्ब नहीं बनाया, तो उन्होंने बोला कि मैंने हजार तरीके सीखे। ये देखिए उसकी फैक्ट्री जल गई, वो इंसान हंस रहा है। वो माइंडसेट देखो थॉमस अल्वा एडिसन की, यही देखो आज हमारे अगर सौ रुपए गिर जाएं तो हम वही सोचेंगे सौ रुपए गिर गए यार। तुम ये नहीं सोच रहे हो कि तुम थे कहां और कहां आ गए। तुम पैदा हुए हो, तुम्हारे पास एक फूटी कौड़ी नहीं थी जेब में। एक इंसान दो लाख रुपए कमा रहा है, हो सकता है तीन साल पहले वो दस हजार रुपए कमा रहा था। वो एक बहुत, ओशो ने एक बहुत बढ़िया कहानी बताई थी, मैं आपको बताना चाहता हूं कि एक बार एक इंसान की लॉटरी लगी, ठीक है, एक बार एक इंसान की लॉटरी लगी दस लाख की, वो बड़ा उदास। तो लोगों ने पूछा भाई दस लाख रुपए मिल गए, उदास क्यों, फ्री फंड के पैसे मिले? कहता नहीं नहीं, लॉटरी बीस लाख की थी। <laughs> अब ये क्या है, इंसान जो मिल गया उसको लेकर ना ही वो फुलफिल रहेगा ना ही कभी। इंसान को जो नहीं मिल रहा है वो भी हमको चाहिए। और यहां से ही बहुत बड़ी दिक्कत, एक ऐसे मेज, एक ऐसे क्या कहते हैं इसको, मेज को क्या कहेंगे, मेज को क्या कहते हैं हिंदी में, एक ऐसी चीज की शुरुआत होती है जहां पे फंस जाएंगे, वो होता नहीं मेज जिससे आप निकल नहीं सकते, चक्रव्यूह, एक ऐसे चक्रव्यूह की शुरुआत होती है, आप फंस गए निकल नहीं सकते। ये हिसाब किताब अभिमन्यु वाला हिसाब किताब है। तभी तो बोला Success is an addiction. एक बार आप फंस गए, आप घुस तो जाओगे, लेकिन अभिमन्यु को बाहर निकलना नहीं आता था, आप निकल नहीं पाओगे। और बाहर निकलने के आपको चाहिए the fourth factor, जिसमें शानदार तरीके से यहां पे एयर ने फोर्थ फैक्टर को समझाया है, राइट। और वो क्या है अभी हम थोड़ी देर में बात करेंगे। सीक ट्रू Happiness, असली खुशी क्या है ये आपको देखना पड़ेगा, और ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ये आपकी चॉइस है। और ये आप देखिए आपको क्या चाहिए, सच्चाई क्या है, Happiness का मतलब क्या है, ये अप्लाइड पार्ट में अब आ गए हैं, ठीक है।
एक Happiness एक जर्नी है और आप किस चीज को लेके आप लिस्ट बनाइए, सबसे पहले एक पूरी लिस्ट बनाइए क्या क्या चीजें आपको खुश रखती है और वो करिए। हम भूल जाते हैं कहीं ना कहीं, हम जिंदगी की भागा दौड़ी में ये सारी चीजें भूल रहे हैं। तो you have to make a list proper तरीके से, और क्या आपको खुश रखता है ये देखो, व्हाट मेक्स यू हैप्पी, और वो करो। थोड़ा टाइम निकाल के वो करो, बहुत ज्यादा जरूरी है। लाइफ को एंजॉय करो। एयर बताते हैं कि मुझे 40 साल के बाद ये रियलाइजेशन होता है, मतलब 40 साल की उम्र में रियलाइजेशन होता है, और अभी तक मैं कर क्या रहा था, हमने, मैंने अपनी, मतलब बहुत ज्यादा टाइम चला गया मेरा, लेकिन चलो कोई नहीं, जब जागो तभी सवेरा, ये चीज है। Negative emotion poison, positive emotions की यहां पे बात की है, पेप वर्सेस नेप, बहुत ही ज्यादा जरूरी कि यहां पे अपने positive emotion versus negative emotion, negative emotions को आप कैसे हटा सकते हैं। जैसे एयर बताते हैं यहां पे कि, अ, अगर मेरे पास कोई भी नेगेटिव इमोशन आता है तो मैं उसको काट देता हूं पॉजिटिव इमोशन से। अगर मैं इस किसी इंसान के बारे में बुरा सोच रहा हूं तो मैं सोचता हूं कि नहीं यार, उसने इतना तो मेरे लिए अच्छा किया। कोई भी नेगेटिव इमोशन आए, एक पॉजिटिव थॉट, सिंपल। और इस चैप्टर को बहुत अच्छे से किताब में एक्सप्लोर किया है। अब ये चैप्टर काफी ज्यादा बड़ा है तो इतना तो अभी हम डिटेल में नहीं जाएंगे, लेकिन NEP versus PEP is the, is the best part of this book, कि किस तरीके से आप अपने अंदर की जो पॉजिटिविटी है उसको इग्नाइट कर सकते हो। Again fulfilment and contentment, we have to be satisfied. देखिए सेटिस्फैक्शन कभी मिलेगा ही नहीं, मैंने मेज बता नहीं, मेज है एक तरीके से। You will never ever find satisfaction. इतना पैसा है अब और पैसा चाहिए, उतना पैसा है अब और पैसा चाहिए, अब और सक्सेस चाहिए, तो ये चलता ही रहेगा, साइकिल आप कभी ब्रेक ही नहीं कर पाओगे। तो बेस्ट क्या है भाई, जितना है अच्छा है। एटीट्यूड एंड ग्रैटिट्यूड, इसी से ही तो जिंदगी चेंज होती है। एयर कहते हैं कि आपका एटीट्यूड और आपका ग्रैटिट्यूड, एटीट्यूड मैं जीतूंगा जंग, मैं सब कुछ, लेकिन ग्रैटिट्यूड हम्बल, ठीक है, अगर मेरे पास इतना है तो ठीक है, कल मेरे पास कुछ नहीं था, आज मेरे पास इतना है तो बहुत अच्छा हो सकता है कल मेरे पास कुछ ना हो, लेकिन जब भी जितना भी मेरे पास रहेगा मैं खुश रहूंगा। ये होता है एटीट्यूड वर्सेस, मतलब एटीट्यूड एंड ग्रैटिट्यूड। एजी, इसी से ही आप जो है वो आगे बढ़ सकते हो, ठीक है। देन उसके बाद यहां पे लिव एट द मोमेंट, ये बहुत जरूरी बात बताई है यहां पे। एयर बताते हैं कि हमेशा प्रेजेंट मोमेंट को एंजॉय करो, कल किसी ने देखा नहीं है। जैसे यहां पे एयर बताते हैं कि एक बार मेरा फ्रेंड, अब उसके नीचे पुलिस आई, ठीक है, पुलिस ने दरवाजा खटखटाया, अब पुलिस आ गई, अब पुलिस के पास अरेस्ट वारंट था तो नौकर ने ऊपर इन्फॉर्म किया। तो अब देखिए वो उसका दिमाग चलने लगा, अभी कुछ हुआ नहीं, दिमाग चलने लगा कि क्या पुलिस मेरे लिए आई है, मुझे गिरफ्तार कर लेगी, जेल में डाल देगी, मेरा करियर खराब हो जाएगा, मेरी शादी भी नहीं हुई है, मैं क्या करूंगा, मैं तो बर्बाद हो जाऊंगा। लेकिन जब वो नीचे गया तो देखा कि पुलिस किसी और के लिए आई थी।
यही बात है, हम फ्यूचरिस्टिक आइडियाज, फ्यूचर को सोच के इतना परेशान होते रहते हैं और पास्ट को सोच के ऑलरेडी परेशान है। आपको अपने पास्ट को लेट गो करना पड़ेगा, वो एक्सपीरियंस सिखा के जाता है। और फ्यूचर के बारे में सोचिए बट उसको हावी मत होने दीजिए। अपने वर्तमान में जी, जीना सीखिए, जो अभी आपके पास है उसमें रहिए, एट द मोमेंट रहिए, दैट्स इट, एंजॉय करिए। छोटी छोटी चीजों को एंजॉय करने से ही हैप्पीनेस आती है। माइंड एंड ईगो, ये एम ई फैक्टर इन्होंने बताया है। एम ई, बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स बनाए, seven factors, triple factor, mathematically यहां पे एक तरीके से समझाने की कोशिश की है, लेकिन फिलहाल माइंड एंड ईगो जो है ये बड़े डेंजरस चीज है, ठीक है। विजडम इज इंपॉर्टेंट। माइंड बहुत ज्यादा इधर उधर भटकता रहता है, मंकी माइंड है, हर सेकंड एक थॉट आता है, आपको पता, हर सेकंड इतना ज्यादा हमारा माइंड जो है वो बिजी रहता है और उससे आपका ईगो भी आ जाता है। मैं, मैं और मैं, दैट्स इट, मैं करूंगा जो करूंगा। एयर बताते हैं कि मैंने जब तक मैं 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 कर रहा था तब तक दिक्कत, लेकिन जब मैंने दूसरों की हेल्प करना शुरू किया तो मुझे इतनी खुशी मिली, इतनी खुशी मिली, और आज भी मैं हर दिन लोगों की हेल्प करता हूं। हमारी पूरी संस्था लोगों की हेल्प करती है, ये चीज है। सो माइंड एंड ईगो, इनको आपको कहीं ना कहीं कंट्रोल में रखना पड़ेगा, वरना ये तो खतरनाक जानवर है। हम सबने वो व्हाइट वुल्फ और ब्लैक वुल्फ की बात सुनी है कि एक आपके अंदर काला भेड़िया है जो आपको बोलता है गलत कर लो, कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन एक जो अंतरात्मा, जो व्हाइट वुल्फ है, वो रोकती है आपको कि नहीं बेटा ये सही नहीं है, वहां पे मत जाओ। ये हिसाब किताब। स्माइलिंग बहुत ही ज्यादा जरूरी, कीप स्माइलिंग, हमेशा मुस्कुराते रहो। जितना ज्यादा मुस्कुराओगे तो एंडोर्फिन्स रिलीज होंगे। एंडोर्फिन्स आपको पता है ना, आपके स्ट्रेस और एंजाइटी को वो शांत करते हैं। टफ सिचुएशन में एंडोर्फिन्स रिलीज होते हैं, ठीक है। तो जितना ज्यादा मुस्कुराना, आप देखो मुस्कुराइए, आप लखनऊ में हैं, एक बार आप मुस्कुरा के देखो, अपने रूम में भी, अपने घर में भी जितनी ज्यादा हो सके। जैसे एयर बताते कि मैंने, मैं, मुझे वो बॉल नहीं होती जिसमें स्माइली बनी होती है मुस्कुराने वाली, वो तो मैं सबको बांटता हूं। जब आप देखते हो ना कि आपका हर कोई मुस्कुरा रहा है, एक अच्छा माहौल है, खुशी का माहौल है, आप भी खुश होते हो। एक इंसान का कैरेक्टर उसको डिफाइन कर देता है। अगर वो नेगेटिव है तो उसके इर्द गिर्द हर कुछ नेगेटिव हो जाएगा, और अगर वो पॉजिटिव है तो उसको कोई रोक ही नहीं सकता। दूसरों के लिए जियो, अपने लिए तो हर कोई जीता है। मेक अदर्स हैप्पी, कुछ ऐसा काम करो जिससे दूसरे भी खुश हों। आपके बस में जितनी भी चीजें हैं वो आप कर सकते हो, राइट। देन डिवाइन सोल, बहुत ही ज्यादा द मोस्ट इंपॉर्टेंट जो लास्ट पार्ट है कि आखिरकार what is happiness, and happiness is success. जब आप खुश रहते हो ना तो सक्सेस, कहते हैं ना कि वो थ्री इडियट्स में था कि एक्सीलेंस के पीछे भागो, लेकिन यहां पे खुशी के पीछे भागो। जब आप खुश रहोगे तो अपने आप सक्सेस आपके पीछे आएगी। और ये जो डिवाइन सोल है, ये जो आत्मा है, ये आपके बात ये है कि हम अपने आप को ही आत्मा, आत्मा अलग है, आप अलग हो। आपको ऑब्जर्व करना है बस, बाहर से लेके आपको just you have to only observe, ठीक है।
जैसे आप समझ लो कि थॉट्स चल रहे हैं, लेकिन आप एक स्पेक्टेटर, आप देख रहे हो, पिक्चर चल रही है एक तरीके से। जैसे पिक्चर देखते हो ना कि आप पिक्चर सामने चल रही है, आप अलग हो, तो आपको भी यहाँ पे वही चीज करनी है। यही जो डिवाइन सोल है और भगवान से कनेक्शन, क्योंकि वो जो फोर्थ फैक्टर है ना, वो भगवान जो है ना, देखिए बेसिकली हम तीन फैक्टर्स पे ही जाते हैं, हम हम क्या कर सकते हैं और हम कितना एफर्ट लगाते हैं, लेकिन एक फोर्थ फैक्टर होता है जो भगवान का होता है। आपने अक्सर देखा होगा कि एक इंसान बहुत काबिल होता है, बहुत ही जबरदस्त होता है, लेकिन वो सक्सेस नहीं हो पाता। क्यों नहीं हो पाता? इस किताब में बहुत अच्छा जवाब दिया है, क्योंकि कहीं ना कहीं उसमें नेगेटिविटी है, उसमें वो चीजें हैं, वो सात चीजें हैं जो आपको पीछे ढकेलती हैं। कैसे पता लगेगा? बगल वाला सक्सेस है, वो बुराई करेगा आपको उसकी, क्या देखो वो कुछ नहीं कर सकता ये, भले वो कितना काबिल हो, लेकिन वहाँ से उसके पतन की शुरुआत होती है। समझ रहे हो? जब इंसान मैं सोच लेता है, मैं, वहीं से अहम जन्म ले लेता है, अहंकार जन्म ले लेता है, ईगो जन्म ले लेता है। इंसान ईगोइस्टिक हो जाएगा, मैं कैसे कर सकता हूँ? नहीं, जितने भी सक्सेसफुल लोग हैं, आप उनकी कहानी देखिए, इसमें तो ढेरों एग्जाम्पल इस किताब में साइट किए गए हैं कि सबसे बड़ी बात वो जो रियल वेल्थ है उनकी क्या है, उनकी है खुशी, अपने लोगों की खुशी, दूसरों की खुशी, वो इस पे काम करते हैं। Spirituality is very very important, और कहीं ना कहीं स्पिरिचुअल डायनेमिक्स, स्पिरिचुअल एस्पेक्ट्स को यह किताब बहुत अच्छे से एक्सप्लोर करती है। तो जब भी हम डिवाइन सोल, क्योंकि देखिए डिवाइन आध्यात्मिक रूप से भी ना ये किताब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कर्म, डिवाइन सोल, इन सब के बारे में बहुत अच्छे से इस किताब में एक्सप्लेन किया गया है। जब भी हम डिवाइन सोल की बात करते हैं, देखिए Happiness कहाँ है, Happiness को आपको चेज नहीं करना है, याद रखिए। थ्री इडियट्स का भले ही मैंने एग्जांपल दिया, बट यहाँ पे आपको एक्सीलेंस के पीछे भी नहीं भागना, आपको Happiness के पीछे भागना है। बट Happiness के पीछे आपको भागना नहीं है, क्योंकि आपके अंदर ही Happiness है। जब आप सत चित आनंद इस स्थिति में रहते हैं, सत के चित का आनंद, समझ रहे हो, जब आप अपनी कॉन्शियसनेस, क्योंकि देखिए माइंड एंड ईगो क्या है, माइंड क्या है, वो तो ख्यालों का गुच्छा है, आपका शरीर यही रह जाएगा। आपको पता है ना कि जब भी आपका शरीर यही रह जाता है, आपका मन और अहंकार इसी की वजह से ही तो, क्योंकि लॉ ऑफ कर्म ऐसे ही काम करता है, इसी की वजह से ही तो हमारा जन्म होता है। आपके कर्मों की वजह से ये एक ऐसा जाल बनाता है जिसकी वजह से आपको अगला जन्म मिलता है। इसी से ही तो निकलना है, सत के चित्त का आनंद, समझ रहे हो? सत, what is सत? That is truth. What is चित? Consciousness, and Anand is eternal bliss. तो जब आप उस स्थिति में रहते हैं, जब आप अपनी आत्मा, आप अपने आप को उस परमात्मा की शक्ति, क्योंकि परमात्मा क्या है, परमात्मा का ही तो अंश है, राइट?
समझ रहे हो कि नहीं? तो जब आप उस स्थिति को समझ जाते हो, जब आप अपने माइंड और ईगो को उसे हट जाते हो, जब आप शरीर से थोड़ा सा हट जाते हो, जब आप एक ऑब्जर्वर की तरह रहते हो, तो ही आपको असली खुशी मिलती है। अंदर से ही वो आती है। जिस तरीके से हिरण ये खोजता रहता है कि भाई खुशबू कहां से आ रही है, वो पूरी जिंदगी खोजता रहेगा, लेकिन उसको खुशबू मिलती नहीं है और बाद में पता चलता है कि खुशबू उसके अंदर से ही आ रही है। तो Happiness आपके अंदर ही है, आपको किसी चीज को चेस करने की जरूरत नहीं है, आपको उसको अपने अंदर ही ढूंढना है। और यही किताब बहुत अच्छे से इस पहलू को छूती है, क्योंकि परमात्मा तो कण कण में है, परमात्मा हर जगह है, ठीक है। तो ये हिसाब किताब है। अब लास्ट में हम बात करेंगे, देखिए जो एयर हैं वो कुछ बहुत इंपॉर्टेंट बात कहते हैं यहां पे, ठीक है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि यहां पे बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि यहां पे सिप की बात होती है, सुप्रीम इमॉर्टल पावर, सिप की वो बात करते हैं, और बहुत ज्यादा जरूरी है उस चीज को समझना, आपके अंदर झांकना, रियलाइजेशन। ढेरों लोगों की मदद की है यहां पे, और मदद से कितनी खुशी मिलती है। एयर ने कितने लोगों को, यहां पे कुछ स्टोरीज वो शेयर करते हैं, जैसे बताते हैं कि एक चैरिटी होम में क्या था कि क्योंकि जब उन्होंने मदद करना शुरू किया तो उनके पास मिलियंस आ रहे थे, लेकिन उसके बाद उन्होंने उन मिलियंस का यूज भी किया। उसी मिलियंस जो आया वो गया दूसरों की हेल्प के लिए, दूसरों की मदद के लिए। तो वो बताते हैं कि आ, एक ऐसे ही किस्सा है कि एक चैरिटी होम में एक लड़के को लेने से मना कर दिया। अब वो बेचारी गरीब मेरे पास आई, बहुत रोई, और हमने उसको फिर एक्सेप्ट किया। तब एक हम मिशन पे जुटे। यहां पे ये पूरा एक मिशन है कि कोई भी इंसान दुखी ना रहे। 700 से ज्यादा लोगों की मदद की है। एक ऐसे ही इन्होंने एक आप कह सकते हो मतलब एक इस तरीके की ऑर्गेनाइजेशन है ये या बनाई है जिसमें काफी ज्यादा लोगों की मदद हो रही है, और अभी भी ये मिशन जो है वो लगातार जारी है। कभी-कभी बताते हैं कि जैसे बहुत बड़ा भगवान शिव का स्टैचू बनाया है और वो वहां से पावर आती है, तो ये बताते हैं कि कभी-कभी मुझे भी नहीं पता, क्योंकि देखिए जाहिर सी बात है कि जब आप एक अच्छे मिशन पे निकलते हो, मैंने खाली ये बोल दिया अच्छा मिशन, लेकिन आपको फाइनेंशियल हेल्प की जरूरत होती है। तो बताते हैं कि कभी-कभी मुझे खुद भी नहीं पता चलता कि कैसे हो रहा है ये, कहां से आ रहा है, बट शायद हम अच्छा काम कर रहे हैं, हमने इतने लोगों की मदद की है, शायद वो अच्छे काम की वजह से ही लोग हमारे साथ जुड़ते जा रहे हैं, राइट।
Mahatma Gandhi my experiments with truth, ये एग्जांपल मैं खुद कोट कर रहा हूं। महात्मा गांधी ने बोला था जब उन्होंने साबरमती आश्रम स्टैब्लिश किया था तो बहुत ज़्यादा उनके ऊपर हमले हुए थे कि अरे ऐसा कैसा आश्रम कि हर किसी को आप ऐसे ही आने दे रहे हो, तो ये तो सही नहीं होगा। तो फिर उसके बाद महात्मा गांधी ये बताते हैं कि एक दिन मैं ऐसे बैठा हुआ था, मेरे पास पैसे नहीं थे, लेकिन पता नहीं कहाँ से एक आदमी आया और मुझे पैसे दे के चला गया, और अच्छे खासे पैसे दे दिए, कार से उतरा, और उसके बाद वो आदमी मुझे कभी नहीं मिला। तो वही कहते हैं ना कि जब आप परमात्मा के काम करते हो, यही एयर भी बता रहे हैं कि जब आप परमात्मा के काम से जुड़ते हो तो अपने आप ही ब्लेसिंग्स आती हैं, अपने आप ही आशीर्वाद आता है। ठीक है, लास्ट पार्ट में भागवत गीता से लेकर बहुत ही बड़ी बड़ी फिलॉसफी बहुत ही आसानी से समझाई गई है। ठीक है, ये चीज है। तो ये शानदार किताब का एक छोटा सा रिव्यू था। डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मैं लिंक दे रहा हूं। ये किताब आप गिफ्ट करो, भले आप जैसे अगर आपको लग रहा है कोई दुखी है तो उसको गिफ्ट करो ये, राइट। बहुत ही सस्ती किताब है, बहुत ही मतलब देखिए यहां पे मकसद बस यही है कि सबकी हेल्प हो जाए। ठीक है, जितने में आप पूरा एक चॉकलेट का पैकेट खरीदते हो उतने में तो किताब आ जाएगी। और मेरे हिसाब से ये रियल चीजें जिन पे आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, समझ रहे हो। मैं किताब मेरी टेबल पे रखी थी तो एक मीटिंग के लिए मेरे पास कुछ लोग आए, तो उन्होंने तुरंत इस पर ध्यान गया और फिर वो पढ़, पढ़ने लगे और फिर वो किताब ले ही गए। कहते कि मैंने कहा चलिए कोई बात नहीं। तो किताबों पे इन्वेस्ट करो जितना ज्यादा हो सके। कभी बुक फेयर चले जाओ, खूब किताबें ले आओ। किताबें आपको बहुत ऊपर ले जाती है, आपको ज्ञानी बनाती है, और इस दुनिया में ज्ञानियों की इज्जत है, याद रखिएगा। ठीक है, तो ये है। तो डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में लिंक दिया हुआ है। मैं फिर से आपको बताता हूं, एक तो इसका कवर कहता है ना कि डोंट जज a book by its cover, but यहां पे कवर बहुत खूबसूरत है। ये किताब बहुत खूबसूरती से कहते हैं ना कि, अ, किताब की खूबसूरती, जैसे बहुत सारी मैंने किताबें पढ़ी बड़ी टफ लैंग्वेज में है, उनको समझना आसान नहीं है। जैसे मैंने भागवत गीता लगभग सारे उसके संस्करण पढ़े हुए हैं, मतलब सब इंटरप्रिटेशन पढ़े हुए हैं। तो अब मैं नाम तो नहीं लूंगा कोई, लेकिन कुछ भागवत गीता ऐसी है जो बड़ी टफ लगी मुझे समझने में, लेकिन इसमें बहुत ही आसानी तरीके से चीजों को समझाया गया है, एक बहुत ही लेमन टर्म्स में कि हर कोई इंसान समझ ले। ठीक है, उसको चाहे कुछ पता हो चाहे ना पता हो। ओके, बाकी 50 से ज्यादा किताबें ऑलरेडी एयर लिख चुके हैं, ये उनकी लिस्ट है। ठीक है, ढेरों किताबें, तो आप एक बार गो थ्रू कर लीजिएगा। और वही मैंने बताया कि किताबों पे इन्वेस्ट करिए, जितना ज्यादा आप किताबों में इन्वेस्ट करेंगे उतने ही आप इनलाइटेंड होंगे। This is Siddhant Agnihotri signing off. Do check out description and comment box. Thank you so much.